दोस्तों आईपीएल ऑक्शन के इतिहास पर नजर डालें तो हर ऑक्शन में किसी ना किसी एक खिलाड़ी को बहुत ही बड़ी प्राइज मिली है। खासकर पिछले कुछ सीजन में विदेशी खिलाड़ियों का बोलबाला रहा है। विदेशी प्लेयर्स को खरीदने में टीमों ने काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी दिखाई है। इसकी वजह यह है कि दिग्गज भारतीय खिलाड़ी अपनी अपनी टीमों में बिल्कुल सेट हो गए हैं और केवल विदेशी प्लेयर ही रिलीज कर दिए जाते हैं। आईपीएल 2023 के ऑक्शन के दौरान भी कई विदेशी खिलाड़ियों के लिए काफ़ी महंगी बोली लगी है। इस बार पिछले सारे ही रिकॉर्ड टूट गए हैं और कई विदेशी खिलाड़ी अब इस लिस्ट में शामिल हो गए हैं। तो चलिए जान लेते हैं आईपीएल के पांच सबसे महंगे खिलाड़ियों के बारे में। Number five, Pat Cummins. दोस्तों पैट्रिक जेम्स कमिंस को pat cummins के नाम से जाना जाता है। वो एक ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट खिलाड़ी हैं। ये ऑस्ट्रेलियाई टीम के एक प्रमुख गेंदबाज हैं और ज़रूरत पड़ने पर अच्छी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज गेंदबाज pat cummins को आईपीएल 2020 की नीलामी में कोलकाता नाइट राइडर्स ने साढ़े पंद्रह करोड़ की रकम में खरीदा था। इसके बाद वो आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी बन गए थे। पिछले सीजन केकेआर के लिए कुछ मैचों में उन्होंने अच्छा प्रदर्शन भी किया है। Number four, Nicholas Pooran. दोस्तों 2016 में निकोलस को वेस्ट इंडीज टीम के लिए खेलने के लिए चुना गया था और दुबई में पाकिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेब्यू किया था। वेस्ट इंडीज के दिग्गज बल्लेबाज nicholas pooran को आईपीएल 2023 के ऑक्शन के दौरान लखनऊ सुपर जायंट्स के टीम ने 16 करोड़ रुपए में खरीदा है। nicholas pooran को बेस प्राइस 2 करोड़ रुपए था, लेकिन उनके लिए बोली लगते लगते 16 करोड़ तक पहुंच गई है और आखिर में लखनऊ ने उन्हें भारी भरकम रकम देकर हासिल कर लिया। इससे पहले 2015 के आईपीएल सीजन के दौरान युवराज सिंह के लिए भी 16 करोड़ की बोली लगी थी। दिल्ली कैपिटल्स ने उन्हें इस सीजन का सबसे महंगा प्लेयर बनाया था। Number three, Ben Stokes. 2009 में सरे के खिलाफ वनडे डेब्यू से लेकर देश को 2019 में अपना पहला विश्व कप जिताने में मदद करने तक ben stokes ने लंबा सफर तय किया है। उन्हें दुनिया भर के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर खिलाड़ियों में से एक माना जाता है। आईपीएल 2023 के ऑक्शन के दौरान इंग्लैंड टीम के टेस्ट कप्तान ben stokes को चेन्नई सुपर किंग्स ने सोलह दशमलव दो पाँच करोड़ की भारी भरकम रकम में खरीदा है। उन्हें खरीदने के लिए कई टीमों के बीच होड़ देखने को मिली, लेकिन आखिर में बाजी चेन्नई सुपर किंग्स ने मारी। स्टोक्स ने 2019 वर्ल्ड कप और हाल ही में हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंग्लैंड को जिताने में अहम योगदान दिया था। यही वजह रही कि चेन्नई ने स्टोक्स को अपने टीम का हिस्सा बनाने के लिए बड़ी बोली लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। Number two, Cameron Green. इन्हें 2016-17 में अंडर 19 के कप्तान बनाया गया था। इन्होंने नेशनल लीग में वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की अपनी टीम को ट्रॉफी जिताने में बहुमूल्य योगदान दिया और 10 जनवरी 2017 को लिस्ट ए क्रिकेट में पाकिस्तान के खिलाफ खेल रही ऑस्ट्रेलिया 11 में डेब्यू किया। cameron green के लिए आईपीएल 2023 के ऑक्शन के दौरान मुंबई इंडियंस ने जमकर बोली लगाई। 2 करोड़ रुपए की बेस प्राइस वाले ग्रीन को मुंबई इंडियंस ने साढ़े सत्रह करोड़ रुपए में खरीद कर इन्हें अपनी टीम का हिस्सा बनाया। ग्रीन मुंबई इंडियंस के इतिहास के सबसे महंगे प्लेयर और आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे प्लेयर हो गए हैं। Number one, Sam Curran. दोस्तों सैम इंग्लैंड क्रिकेट टीम में बतौर ऑलराउंडर क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में खेलते हैं। बात करें घरेलू क्रिकेट की तो वो सरे की टीम में खेलते हैं और अपनी टीम को रिप्रेजेंट करते हैं। वहीं आईपीएल में किंग्स 11 पंजाब और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम में भी खेल चुके हैं। 24 साल के Sam Curran आईपीएल इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी अब बन चुके हैं। 2023 आईपीएल में सैम को पंजाब किंग्स ने साढ़े अट्ठारह करोड़ रुपए में खरीदा है। ऑक्शन से पहले कयास लगाए जा रहे थे कि करन पर सबसे बड़ी बोली लग सकती है और हुआ भी ठीक वैसा ही। करन को अपनी टीम में शामिल करने के लिए टोटल छह टीमों ने दिलचस्पी दिखाई और अंत में पंजाब ने उन्हें खरीदने में सफलता हासिल कर ली। वैसे आप इनमें से किसके फैन हो, हमें एक बार comment में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।